रास्तन विदान सभा में सौंवार को पेश हुए रास्तन बजट का परदेश कॉंग्रेस अद्यक सचिन पाइलेट और निता परतिपक्ष राजेश्वर डूडी ने नराजगी जताई है उन्होंने कहा कि इस बजट में आम जनकी भावनाओं की कदर नहीं के गई वहीं सिर्फ एक साल में इन गोशनाओं को धरातल पर लाना संभव नहीं होगा पाइलेट और डूडी ने सरकार पर निशानत साथते हुए कहा कि परदेश के किसानों का संपूर करजा माफ होना चाहिए था इसके बजाए कॉंग्रेस के धरने के बाद सरकार ने लगो और सिमानत किसानों का पचास हजार का करजा एक बार के लिए माफ किया है उनका कहना था कि करज में दवे किसान आत्म हत्या कर रहे हैं कॉंग्रेस सड़क से लेकर विधान सबा तक सरकार को खेरेगी जब तक कि किसान का संपूग कर जब आफ नहीं हो जाता जो हमारे अलबर दिजे के बाजबा दिनायक हैं इन्होंने अक्षर बहुत सी पाशोब्रिये बाते हैं बोली है और कर बैंबारी करी है और लगातार कज़े रहते हैं चार साथ तक तो वो कज़े रहे बाकी से उनसर कोई कारवाई गूरी निया कॉंग्रेस में बजट के अन्य प्राव धानों को भी सिर्फ लिख़े लोग प्रियता हासिल करने और वोट बटोरने की कोशिश वाला बताया